नेता तो पंछी की तरह होते हैं, कभी मस्जिद पर जा बैठे, कभी मंदिर पर जा बैठे। नेताओं का क्या है, जिस तरह से चुनावी बयार बहे उसी तरफ निकल लिए। अब देखिए शत्रुघ्न सिन्हा को, बीजेपी के केंद्रीय मंत्री हुआ करते थे, कांग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़े और आज टीएमसी से सांसद बन गए। बाबुल सुप्रियो बीजेपी के पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं और आज टीएमसी के टिकट पर विधायक बन गए। rajasthan में भी चुनावी मौसम करीब करीब शुरू हो चुका है और कहा जा रहा है कि राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के नेता hanuman beniwal की एंट्री एक बार फिर से एनडीए में हो सकती है। बीजेपी के नेताओं के साथ उनकी नजदीकियां बढ़ रही है, इस तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। हालांकि कुछ दिनों से कांग्रेस भी उन पर डोरे डाल रही थी। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नेता पटाओ अभियान के मुखिया धर्मेंद्र राठौड़ इनसे संपर्क बनाए हुए थे, कोशिश कर रहे थे कि ज्यादा तीखा हमला hanuman beniwal मुख्यमंत्री अशोक गहलोत पर ना बोलें। देखा नहीं आपने, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के तीनों विधायकों के खिलाफ जब rajasthan हाई कोर्ट ने पक्ष में फैसला नहीं दिया तो दौड़ी दौड़ी rajasthan सरकार आरएलपी के तीनों विधायकों को बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंची और वहां से स्टे लेकर आई। मगर चूंकि अब मामला सुप्रीम कोर्ट में है और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जिस तरह से जाटों ने बीजेपी का साथ दिया है, hanuman beniwal को भी लगता है कि नरेंद्र मोदी का करिश्मा कुछ दिनों तक बरकरार रहेगा, लिहाजा बीजेपी के साथ वो जा सकते हैं। विधानसभा चुनाव में भी हो सकता है कि गठबंधन बीजेपी के साथ उनका हो जाए। अकेले चुनाव लड़ना आसान नहीं है, उनके पास जनाधार तो है मगर पैसे नहीं है, कार्यकर्ताओं की फौज नहीं है। वो इकट्ठा करते हैं मगर लोग भाग जाते हैं। तो कई तरह की समस्याओं का सामना वो कर रहे हैं। हालांकि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत चाहते हैं कि hanuman beniwal उनके साथ रहें, मगर मुझे लगता है कि जिस तरह से उनकी नजदीकियां बढ़ रही है, हो सकता है कि चूंकि एक बार वह एनडीए का पार्ट रह चुके हैं इसलिए घर वापसी हो सकती है। मगर फिलहाल वो चाहेंगे कि बार्गेनिंग पावर मजबूत रहे, इसलिए अपनी पार्टी को मजबूत करें। rajasthan में चुनावी मौसम है, इसलिए सभी नेता दौरा करने लगे हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी इन दिनों दौरे पर हैं और यह दृश्य जिसने भी देखा वो यही कह रहा है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जिस तरह से अपनी योजनाओं की घोषणा करते हैं, अगर वह पालना हो जाए तो यह खुद ही चुनाव जीत जाएं, मगर कभी पालना होती ही नहीं है। ऐसा पहली बार नहीं है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का सामना सच से हुआ है। Rajasthan Tak ने भी दिखाया था कि किस तरह से चिरंजीवी योजना के तहत सवाई मानसिंह अस्पताल में भी गरीबों से पैसा लिया जा रहा है, मगर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सोचते हैं कि मैंने घोषणा कर दी तो फिर रामराज आ गया। और यही वजह है किस तरह के हालात बन रहे हैं कि लोग घेर कर मुख्यमंत्री को बता रहे हैं कि उनके राज में किस तरह से अंधेर गर्दी हो रही है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत डूंगरपुर पहुंचे हैं। ये देखिए सुझाव पेटिका है और सुझाव कौन डाल रहा है तो युवक कांग्रेस के अध्यक्ष हैं गणेश घोघरा, और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत देख रहे हैं सुझाव पेटिका में। अब इतने तो सलाहकार बना लिए अधिकारियों के, विधायकों के, और अब सुझाव पेटिका लेकर गए हैं। समझ में नहीं आता कि गणेश घोघरा विधायक भी अगर सुझाव पेटिका में सुझाव डालेंगे और फिर वो सरकार तक पहुंचेगी तो फिर जनता का क्या होगा। तो ये एक दृश्य है जो बता रहा है कि कांग्रेस की स्थिति क्या है कि सुझाव पेटिका में डाल दीजिए, जिस दिन समय मिलेगा सुझाव पढ़ लिया जाएगा। और फिर ये कहते हैं कि हमारी योजनाएं जनता तक पहुंच ही नहीं पाती क्योंकि कांग्रेस के कार्यकर्ता पहुंचा नहीं पाते। अरे जनता को लाभ मिलेगा ही नहीं तो फिर कार्यकर्ता पहुंचाकर भी क्या कर लेंगे। अब सवाल उठता है कि बीजेपी को क्या लगता है कि हम सत्ता में आ ही रहे हैं। हर बार बीजेपी की बैठक जब होती है तो यही बात होती है कि बीजेपी का संसदीय बोर्ड तय करेगा कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा, संगठन यह तय करेगा कि पार्टी का टिकट किसे मिलेगा। यह जंग इतना आसान नहीं है rajasthan में। हो सकता है कि कांग्रेस की कमजोरियों की वजह से लगता है बीजेपी को कि हम बीजेपी में किसी भी नेता को नहीं पूछें फिर भी वापसी कर लें, मगर याद रखिए अगर तीन चार महीनों में sachin pilot के हाथों कमान आ जाती है तो मामला बराबरी का हो सकता है।
कांग्रेस आलाकमान इस मामले में गंभीरता से विचार कर रही है और यही बेचैनी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को परेशान किए हुए है, इसीलिए ताबड़तोड़ दौरे भी कर रहे हैं। प्रशांत किशोर की एंट्री एक बार फिर से दस जनपथ में हो गई है। सोनिया गांधी ने आज गुजरात को लेकर बैठक बुलाई है, उसमें प्रशांत किशोर भी बैठे हुए हैं। और प्रशांत किशोर काम करते हैं कि पब्लिक का फीडबैक क्या है, और पब्लिक का फीडबैक यही है कि अगर sachin pilot rajasthan में कांग्रेस की कमान संभाल लेते हैं तो फिर बीजेपी को मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन मैंने आपसे कहा, नेताओं का क्या भरोसा, अगर sachin pilot के हाथों कमान नहीं मिली तो हो सकता है कि वह भी किसी पार्टी का रुख कर लें। लोग कह ही रहे हैं कि आम आदमी पार्टी उनके लिए मुफीद होगा। आम आदमी पार्टी को लेकर भी बीएल संतोष आए थे, बीजेपी के नेता, वो जिक्र कर रहे थे और उन्होंने कहा कि वह कांग्रेस को नुकसान पहुंचाएगी। मगर rajasthan की राजनीति इतनी कॉम्प्लेक्स है कि इसे ब्लैक एंड व्हाइट में बांटा नहीं जा सकता। यह हेट्रोजेनियस स्टेट है। इसमें व्यापारी वर्ग अगर चले जाते हैं केजरीवाल के साथ तो बीजेपी को नुकसान है। बहुत सारी कमजोर ओबीसी जातियां बीजेपी के साथ है, जो केजरीवाल के साथ चली जाती हैं तो बीजेपी को नुकसान होगा। और बहुत सारे एससी एसटी वर्ग के लोग भी बीजेपी को वोट देते हैं, अगर वो चले जाते हैं तो फिर बीजेपी को नुकसान होगा। इसलिए ये दूसरे राज्यों की तरह अगर आप यहां आती है तो केवल कांग्रेस को नुकसान नहीं होगा, बीजेपी को भी बड़ा नुकसान हो सकता है। इसलिए बीजेपी को ऐसा लगता है कि कोई आए ना आए, हम आ ही रहे हैं, तो हो सकता है कि यह भूल बड़ी भूल साबित हो सकती है। और जिस तरह से बीजेपी के घर में बिखराव है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को वहीं से कॉन्फिडेंस भी मिलता है। हालांकि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जब निकलना शुरू किए हैं rajasthan में, तो मुझे लगता है कि और भी सच से सामना उनका होता नजर आएगा। एक और नेता है डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा, किसी भी दिन चैन से बैठते नहीं हैं। आज दौसा में प्रदर्शन कर रहे हैं, पार्टी पूछ नहीं रही है। मजदूर भी अपनी पसीने की कीमत मांगता है। अगर डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा अपनी पसीने की कीमत पार्टी में मांगेंगे और नहीं मिलेगा तो फिर क्या करेंगे? वह भी पंखी बन जाएंगे। कहां बैठेंगे पता नहीं, क्योंकि उनके पास एक अच्छा खासा वोट बैंक है। हो सकता है कि आज से तीन साल पहले उनका वोट बैंक डिस्टर्ब हो गया था, मगर इस उम्र में इस नेता ने मेहनत करके जिस तरह से लोगों को जोड़ा है, राजनीति में कभी मेहनत जाया नहीं जाती है। इसलिए बीजेपी को भी समझना होगा कि यह किरोड़ी लाल मीणा नाम का पंछी भी कहीं और बैठ सकता है। पहले भी बैठे हैं, जिस दिन बीजेपी में आए थे शाम तक पता ही नहीं चल पा रहा था कि वह बीजेपी में आ रहे हैं, इसलिए कहीं चले जाएं तो किसी को आश्चर्य नहीं होगा। खैर, चुनावी मौसम है, इसमें बहुत सारे लोग आएंगे जाएंगे और आखिर में जनता तय करेगी कि कौन आएगा कौन रहेगा। Rajasthan Tak के लिए जयपुर से शरद कुमार।